नमस्कार प्रिय, आज मैं आपको वृषभ लग्न वालों के लिए मई 2022 का प्रेडिक्शन बताने जा रहा हूं। यह चार्ट है गोचर में घूम रहे ग्रहों का, जो अभी की ग्रहों की पोजीशन दिखा रहे हैं। पहले घर में बुध बैठे हैं, दूसरे, तीसरे, चौथे और पांचवें घर में कोई ग्रह नहीं है। केतु छठे घर में बैठे हैं, सातवें, आठवें और नववें घर में कोई ग्रह नहीं है। दसवें घर में मंगल और शनि बैठे हैं। 17 मई को मंगल आपके ग्यारहवें घर में चले जाएंगे। ग्यारहवें घर में गुरु और शुक्र बैठे हैं। 23 मई को शुक्र आपके बारहवें घर में चले जाएंगे। बारहवें घर में सूर्य और राहु बैठे हैं। 15 मई को सूर्य आपके लग्न में चले जाएंगे। शुक्र आपके लग्नेश है और छठे घर के मालिक है। शुक्र आपके ग्यारहवें घर में बैठे हैं। शुक्र मीन राशि में उच्च के हो जाते हैं। शुक्र यहां बैठकर आपको अच्छा फल ही देंगे। आपकी सारी इच्छाएं पूरी होगी। शेयर मार्केट में अचानक बहुत बड़ा धन लाभ भी हो सकता है। आप अपनी संतान के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकते हैं। 23 मई को शुक्र आपके बारहवें घर में चले जाएंगे। आपको अपनी हेल्थ का ध्यान रखना होगा। इस समय के दौरान आपके खर्चे बढ़ जाएंगे, लेकिन आप अपनी लग्जरी लाइफ को एंजॉय करेंगे। विदेश यात्राएं भी हो सकती है। बुध आपके दूसरे और पांचवें घर के मालिक हैं। बुध आपके लग्न में ही बैठे हैं। कम्युनिकेशन फील्ड से जुड़े हुए और बिजनेस करने वालों के लिए यह बहुत ही अच्छा समय है। परिवार के मतभेद दूर हो जाएंगे। सूर्य आपके छठे घर के मालिक हैं और सूर्य आपके बारहवें घर में बैठे हैं। सूर्य बारहवें घर में होने की वजह से आपको सरकारी कामकाज में ध्यान रखना चाहिए। कोई भी गैरकानूनी काम ना करें। सूर्य और राहु एक साथ होने की वजह से सूर्य को ग्रहण लग जाएगा और सूर्य अपना पूरा प्रभाव नहीं दे पाएंगे। किसी भी सरकारी कर्मचारी के साथ आपको वाद विवाद नहीं करने चाहिए। 15 मई को सूर्य आपके लग्न में चले जाएंगे, तब आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। आपके जो भी रुके हुए सरकारी काम थे वह पूरे हो जाएंगे। मंगल आपके सातवें और बारहवें घर के मालिक है। आप अपने पति या पत्नी को पार्टनर बनाकर बिजनेस करेंगे तो आपको बिजनेस में बहुत लाभ हो सकता है। मैरिज लाइफ अच्छी रहेगी। जिन लोगों की शादी नहीं हुई उनकी शादी हो सकती है। 17 मई को मंगल आपके 11 घर में चले जाएंगे। महामंगल आपको अच्छा फल देंगे और आपकी इनकम में प्रोग्रेस होगी। आपकी जल्दबाजी के कारण नौकरी और कार्यस्थल पर आपके काम खराब होंगे, फिर भी कार्यस्थल पर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी रहेगी। आपको सिर्फ अपनी स्पीच पर कंट्रोल करना होगा। जिनका प्रमोशन रुका हुआ था अब उनका प्रमोशन हो सकता है। कार्यस्थल पर कार्यस्थल पर अपने बॉस या अपने सीनियर के साथ वाद विवाद ना करें, नहीं तो आप नौकरी गंवा सकते हैं। आपके मित्रों के साथ आपके मतभेद हो सकते हैं। आपकी मां की हेल्थ भी खराब हो सकती है। आपके बच्चे कहीं खेल कूद रहे हो तब उनका ध्यान रखें।
बच्चों को छोटी सी चोट भी लग सकती है। गुरु आपके आठवें और ग्यारहवें घर के मालिक हैं। गुरु आपके ग्यारहवें घर में अपनी ही राशि में बैठे हैं। ससुराल वालों के साथ रिलेशन अच्छे रहेंगे। इस समय के दौरान आप आध्यात्मिकता में ज्यादा रुचि लेंगे, धार्मिक कार्य होंगे। जिन लोगों के पास जॉब नहीं थी उनको नई जॉब मिल सकती है। जो लोग अपनी जॉब चेंज करना चाहते हैं उन लोगों के लिए भी यह बहुत ही अच्छा समय है। नौकरी करने वालों को प्रमोशन मिल सकता है। गैस एसिडिटी की प्रॉब्लम वालों को इस समय के दौरान राहत मिलेगी। फिर भी आपको अपने खाने पीने पर ध्यान रखना होगा। मैरिज लाइफ में जो मतभेद हो रहे हैं, गुरु उनको थोड़ा थोड़ा कम करने का प्रयास करेंगे। अगर आप किसी से प्यार करते हैं और अपने माँ बाप से अपनी शादी की बात करना चाहते हैं तो यह अच्छा समय है। जो लोग नया बिजनेस शुरू करना चाहते थे वह कर सकते हैं। जो लोग संतान प्राप्ति के लिए प्रयत्न कर रहे थे उनको संतान प्राप्ति हो सकती है। शनि आपके नववें और दसवें घर के मालिक हैं। शनि अपनी ही राशि में दसवें घर में बैठे हैं। आपके करियर में प्रोग्रेस होगी। पॉलिटिक्स से जुड़े हुए लोगों को इस समय में सक्सेस मिल सकती है। शनि की दृष्टि आपके सातवें घर पर पड़ने से पति पत्नी के साथ मतभेद भी हो सकते हैं। राहु और केतु डेढ़ साल के बाद राशि परिवर्तन करके आपके राहु बारहवें घर में और केतु छठे घर में आ गए हैं। राहु और सूर्य बारहवें घर में होने से आपके ऊपर गलत आरोप लग सकते हैं। समाज में आपका नाम खराब होगा, इसलिए कोई भी गैरकानूनी या कोई भी गलत काम ना करें। इस समय के दौरान आपकी विदेश यात्राएं हो सकती है। विदेश से रिलेटेड बिजनेस करने वालों के लिए यह बहुत ही अच्छा समय है। कोर्ट कचहरी के चक्कर हो सकते हैं। चोट चपेट और एक्सीडेंट भी हो सकता है। व्हीकल चलाते समय ध्यान रखें। आपके जीवन में बहुत बड़े बदलाव हो सकते हैं। आपकी मां के साथ रिलेशन खराब हो सकते हैं। उनकी हेल्थ भी खराब हो सकती है। इस समय के दौरान आपको कोई भी नया घर या नया वाहन नहीं खरीदना चाहिए, नहीं तो आप कानूनी कार्यवाही में फंस सकते हैं। अपने माता पिता के अलावा किसी और पर भरोसा ना करें। केतु छठे घर में होने से आपको नजर लग सकती है। आपकी हेल्थ भी खराब हो सकती है। राहु की बुरी इफेक्ट से बचने के लिए आपको विष्णु सहस्त्रनाम के पाठ करने चाहिए और सूर्य मंत्र के जाप करने चाहिए। ओम जपाकुसुम संकाशन काश्यपेय महाद्युतिम तमोरीम सर्वपापघ्नं प्रणतोस्मिन दिवाकरम, इस मंत्र का जाप करें। तो यह था वृषभ लग्न वालों के लिए मई 2022 का प्रेडिक्शन। ऐसी और भी जानकारी के लिए देखते रहें हमारी चैनल। नमस्कार।